6 अप्रैल को, यानी कि कल जब भारतीय जनता पार्टी का स्थापना दिवस था, उस दिन देश के पाँच राज्यों में चुनाव हुए हैं। बंगाल में तीसरे चरण का मतदान हुआ है। इसके अलावा तीसरे और आखिरी चरण का मतदान असम में हो गया, केरल में भी चुनाव संपन्न हो चुका है, पुडुचेरी में भी कल ही संपन्न हो गया और तमिलनाडु में भी संपन्न हो चुका है। अब ले देखिए कहां बचा, बंगाल में पांच चरण का मतदान यहां पे बाकी है। भारतीय जनता पार्टी यहां पे पूरी ताकत झोंक रखी है। भारतीय जनता पार्टी के अलावा आरएसएस के फुट सोल्जर भी गली गली में घूम रहे हैं। तमाम मुख्यमंत्री, मंत्री, नगर निगम के, पालिका के, नगर पंचायत के जो भी हैं, सबको ले जाके वहां पे झोंक रखा है। आज वर्तमान समय की स्थिति ये बताई जाती है कि वहां कोई होटल या लॉज खाली नहीं है। बड़े बड़े मकान किराए पे ले रखे हैं, बड़ी बड़ी सारियां गाड़ियां किराए पे ले रखी हैं, बहुत सारी गाड़ियां बहुत सारे राज्यों से वहां पहुंची हुई हैं। ये कहानी छोड़ देते हैं। कुल मिला के कहने का मतलब यह है कि भाजपा ने, आरएसएस ने अपनी पूरी ताकत झोंक रखी है। लेकिन क्या वाकई में इतनी ताकत झोंकने के बाद भी भाजपा वहां पे कुछ नहीं कर पा रही है क्या? मैं तो कभी बंगाल गया नहीं हूं, लेकिन दो चीजें आपके सामने रखने जा रहा हूं। एक, JP Nadda जो भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वो क्या कर रहे हैं, और दूसरे प्रधानमंत्री जो है वो क्या दावा कर रहे हैं। और प्रधानमंत्री जो दावा कर रहे हैं, आखिर उस पर JP Nadda जो भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं वो क्यों खरे नहीं उतर रहे हैं? तो क्या हैं ये दोनों चीजें, यही आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। चलते हैं खबर के पहले हिस्से की तरफ। यहां बात कर लेते हैं प्रधानमंत्री को लेकर। मंगलवार का दिन था, प्रधानमंत्री पहुंचे पहले हावड़ा में। उन्होंने कहा कि मैं आज डूब गया हूं इस जन सैलाब में, इस प्यार में। उनकी जबानी सुन लीजिए।
दोस्तों, आपका प्यार मेरी सर आंखों पर। आज इस बार बंगाल के हर कोने में जिस प्रकार से आशीर्वाद की वर्षा हो रही है, आपके प्रेम में कोई भीग जाए इतना तो मैं समझता हूं, आपने तो मुझे अपने प्रेम में डुबो दिया है भाइयों।
सुन लिया आपने। इसके बाद वो कूच बिहार पहुंचे और कूच बिहार पहुंच के उन्होंने कहा कि दीदी आजकल कह रही है क्या भारतीय जनता पार्टी कोई भगवान है, भाजपा कोई भगवान है जिससे कि वो कह रही है कि वो जीत गई है। लेकिन दीदी आप ये जन सैलाब देखो, आज बच्चा बच्चा बता सकता है कि भारतीय जनता पार्टी जीत रही है। सुन लीजिए उनकी जबानी।
देखिए, दीदी पूछ रही है हम भगवान है क्या, हमें विजय का कैसे पता चल गया? लेकिन दीदी, ओ दीदी, चुनाव में कौन हार रहा है, कौन जीत रहा है, ये पता करने के लिए भगवान को कष्ट देने की जरूरत नहीं है। ये ये जो जनता जनार्दन है ना, वो ही भगवान का रूप होती है।
अरे जनता जनार्दन का चेहरा देख करके पता चलता है कि हवा का रुख क्या है। यही तो ईश्वर का अवतार है। और दूसरा दीदी, आदरणीय दीदी, दूसरी बात जो है कि चुनाव नतीजों का पता कैसे चलता है, अनुमान कैसे लगता है। एक तो आपका गुस्सा, आपकी नाराजगी, आपका व्यवहार, आपकी वाणी, इन सबको देखकर एक बच्चा भी बता सकता है कि दीदी टीएमसी।
ये दोनों चीज़ें आपके सामने रखने का मकसद ये है कि आप अपने माइंड को सेट करें और ये सोच लें कि भारतीय जनता पार्टी जो है बंगाल में जीत रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुल्लम खुल्ला पब्लिक दिखा के ये दावा कर रहे हैं, खुले मंच से दावा कर रहे हैं। तो भैया जब जीत रही है तो खबर के दूसरे हिस्से में देख लीजिए ये क्यों हो रहा है, अब क्या हो रहा है वो आपके सामने रख देते हैं। सोमवार का दिन था, JP Nadda, जैसा मैंने बताया भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनकी हुगली में तीन रैलियां होनी थी। कितनी थी? तीन। लेकिन वो हुगली में एक भी रैली को संबोधित करने नहीं पहुंचे। एक रैली को उन्होंने फोन के जरिए संबोधित किया और दो रैलियों में तो उन्होंने रैलियों को रद्द ही करा दिया। और खबर जो बताई गई भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के जरिए से कि साहब राष्ट्रीय अध्यक्ष को ना राजधानी दिल्ली जाना है, उनको एक इमरजेंसी मीटिंग करनी है, आपातकाल कोई बैठक करनी है, इसलिए वो चले गए। लेकिन दोपहर को वो तो कलकत्ता में नजर आ गए। तो सवाल खड़ा होना लाजमी था। टीएमसी वालों ने सवाल खड़ा कर दिया कि भैया भीड़ नहीं जुटी, इसलिए JP Nadda ने दो रैलियां रद्द कर दी और एक रैली में फोन से ही काम चलाया, हल्की फुल्की बात करके। तो अब आपके सामने रखना शुरू करते हैं, एक एक करके कुछ स्क्रीनशॉट हमने निकाले हैं वेबसाइट के, उसके जरिए ये आपको बताएंगे। पर उससे पहले ही जान लेना चाहिए आपको कि हुगली में चौथे चरण के तहत 10 अप्रैल को मतदान होगा, यानी कि अभी वहां मतदान नहीं हुआ है। तो आप देखिएगा कि हिंदुस्तान और नवभारत टाइम्स क्या लिखते हैं। ये आपके सामने हिंदुस्तान और नवभारत टाइम्स का हाल हम रख रहे हैं कि रविवार को शाम में ही कोलकाता पहुंच गए ये जो हैं आपके JP Nadda, और इनको हुगली में सुबह, सोमवार की सुबह जो है सीरमपुर इलाका पड़ता है, ये जनसत्ता आपके सामने रख रहे हैं। इसकी रिपोर्ट के मुताबिक सीरमपुर में इनको एक जनसभा को संबोधित करना था, लेकिन ये वहाँ नहीं गए। इन्होंने phone pe ही phone pe ही इन्होंने जो है आ, काम चला लिया, phone pe बात करके 20 मिनट तक। इसके अलावा सोमवार की सुबह ही इनको श्रीराम एक जगह पड़ती है श्रीरामपुर, वहाँ पे जाके इन्होंने एक रैली को संबोधित करना था, लेकिन इन्होंने उसको रद्द कर दिया। इसके अलावा हुगली में ही शाम को इन्हें एक रैली को और संबोधित करने जाना था, वो थी चुंचुरा में।
चुनचुरा में भी रैली को संबोधित करने जाना था, लेकिन ये वहां पे भी नहीं गए। आपके सामने हिंदुस्तान, नवभारत टाइम्स और जनसत्ता जैसे जो है अखबारों की कटिंग मैंने रख दी है, वेबसाइटों की कटिंग मैंने रख दी है। लेकिन बावजूद इसके कहा जा रहा था कि वो तो इमरजेंसी मीटिंग में शामिल होने के लिए दिल्ली चले गए हैं, वो दोपहर को नजर आते हैं कोलकाता में। क्या कर रहे थे कोलकाता में वो थोड़ा सा देख लीजिए। बाकायदा चार किलोमीटर लंबा रोड शो किया है उन्होंने, चार किलोमीटर लंबा रोड शो। और ये रोड शो उन्होंने टॉलीगंज, जो एक जगह पड़ती है जहां से गायक और फिर उसके बाद नेता बने, फिर उसके बाद सांसद बने, फिर उसके बाद केंद्रीय राज्य मंत्री बाबुल सुप्रियो, और अब जो है वो विधानसभा का चुनाव लड़ रहे हैं। मतलब थानेदार जो है वो दरोगा बनने के लिए चुनाव लड़ रहा है। खैर जाने दीजिए, उनका पर्सनल मैटर हो सकता है, तो उनके लिए प्रचार किया। इसके अलावा यहीं की एक सीट पड़ती है बेहालापुर, वहाँ से एक अभिनेत्री हैं जो बताया जा रहा है बंगाल की अभिनेत्री हैं, पायल सरकार उनका नाम है, उनके लिए इन्होंने रोड शो करके वोट मांगे। तो भैया हुगली के नाम पे तो कहा जा रहा था कि दिल्ली चले गए और कोलकाता में जाके रोड शो कर रहे। तो स्पष्ट बताया जाए ना कि हुगली में आखिर इन्होंने अपनी जनसभाएं, अपनी रैलियां क्यों जो है कैंसिल कर दी, क्यों रद्द कर दी? क्या प्रधानमंत्री सही बोल रहे हैं कि जन सैलाब उमड़ गया है और जो है वो जनता जो है भगवान के रूप में बोल रही है, या JP Nadda की जो रैलियां रद्द हुई हैं वहां भी क्या जनता भगवान के रूप में बोल रही है? पब्लिक नहीं आ रही थी इसलिए रैलियां रद्द कर दी गई। पूरे मामले को लेकर टीएमसी और कांग्रेस के नेताओं ने बड़ा हमला बोला और कहा है कि जनता नहीं जुटी तो इस पूरे मामले को लेकर रैलियां ही रद्द कर दी गई हैं। सवाल उठना तो लाजमी है, बाकी आप सोचिएगा। बने रहिएगा धाकड़ खबर के साथ। फिलहाल कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।